अब हम इसे सर्व करेंगे Misal Pav को। उसके लिए एक बाउल में मिसल को डालें, ग्रेवी अच्छी से डालें इसकी। इसके ऊपर धनिया पत्ती डालें बारीक कटी हुई। एक साइड में बारीक कटा हुआ प्याज दें। एक नींबू का टुकड़ा रखें, कुछ मिक्सचर रखें। इस तरह मिक्सचर सर्व करें। मिक्सचर अच्छी से सर्व करें क्योंकि इसके साथ मिक्सचर बहुत ही अच्छा लगता है। और एक साइड में इस तरह पाव रखें। हम बनाएंगे Misal Pav. उसके लिए सबसे पहले हम ग्रेवी तैयार करेंगे। उसके लिए एक कढ़ाई में तीन से चार बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल को हल्का गर्म होने देंगे। उसमें एक चौथाई चम्मच गोल मिर्च, छह से सात लौंग, दो फूल चक्री, एक इंच का टुकड़ा दालचीनी का डालेंगे। तीन सूखी हुई लाल मिर्च डालेंगे। दो बड़ा चम्मच धनिया का डालेंगे। एक बड़ा चम्मच जीरा डालेंगे। एक बड़ा चम्मच सौंफ का डालेंगे। इन सबको मीडियम फ्लेम में चलाते हुए सेकते जाएंगे। दो इंच का टुकड़ा अदरक का डालेंगे। दस से पंद्रह कली लहसुन की डालेंगे। एक एक करके डालते जाएं और इसे सेकते जाएं। एक बड़ा चम्मच तिल का डालेंगे। फ्लेम को मीडियम में रखें। दो बड़ा चम्मच सूखा हुआ नारियल इस तरह फोड़ के डालेंगे। इसे चलाते हुए सेकते जाएं। इन सबको दो से तीन मिनट सेक लें।
दो से तीन मिनट इसे सेक के अब इसमें दो से तीन प्याज और दो से तीन टमाटर कटे हुए डालें। इसे हाई फ्लेम में करके प्याज और टमाटर नरम होने तक इसे सेक लें। इसे बीच बीच में चलाते हुए सेक लें, वरना मसाला इसमें चिपक जाएगा। फ्लेम को मीडियम हाई करते हुए सेक लें। मसाला सीक चुका है। अब गैस बंद करेंगे और इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। मसाला ठंडा हो चुका है, इसे अब हम पीस लेंगे। इसे बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना लें। हमने एक दिन पहले डेढ़ कप मोठ को धो के और अच्छी तरह से भिगो दिया था। एक पूरी रात भी हमने भिगो दिया। उसके बाद इसे छान के और अंकुरित होने के लिए रख दिया है। ये अंकुरित होने के बाद कुछ इस तरह का हो गया है। अब इसे हम छौंकेंगे। उसके लिए उसी कढ़ाई में दो से तीन बड़े चम्मच तेल डालें। तेल को गर्म होने दें। तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें एक छोटा चम्मच राई, एक छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच हींग और पंद्रह से बीस करी पत्ते, इन सबको डाल के इसमें मोठ डालेंगे। मोठ को चला लेंगे। मोठ को छौंकने से पहले एक बार धो लें अच्छी तरह से। अब इसमें एक छोटा चम्मच हल्दी का और नमक स्वादानुसार डाल लें। इसे डाल के मिला लें और इसे ढक के पकने दें। इसे बीच बीच में कवर हटा के चलाते रहें और ढक के अच्छी तरह से पकने दें। आप चाहें तो प्रेशर कुकर में भी एक सीटी लगा सकते हैं, उससे ये जल्दी हो जाएगा। मोठ सीज चुका है। अब इसमें ये पीसा हुआ मसाला डालेंगे।
इसे अच्छी तरह से डाल के मिला लें और दो से तीन कप पानी डालें। इसमें ग्रेवी अच्छी से बनानी है, इसलिए पानी अच्छा से डालें। पानी डाल के उबलने दें ग्रेवी को। अच्छा से पतला ग्रेवी बना लें, इसलिए पानी अच्छे से डालें। नमक एक बार चख लें बनने के बाद, अगर कम लगे तो और डाल लें। और मसाले को अच्छे से उबलने दें। फ्लेम को हाई में रखें और इसे बीच बीच में चलाते हुए पका लें। मसाला हमारा अच्छी तरह से मिल चुका है। अब इसमें आधा कप इस तरह छोटे टुकड़ों में कटा हुआ गुड़ डालेंगे, इसे मिला लेंगे और आधा कप इमली का पल्प डालेंगे। इन सबको डाल के एक से दो मिनट के लिए और इसमें चला लेंगे। मिसल तैयार है। अब गैस बंद करेंगे। Misal pav तैयार है। इसे गर्म गर्म सर्व करें। ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। यह मुंबई का फेमस डिश है। इसे इस तरह पाव के साथ, मिसल के साथ सर्व किया जाता है।